Hello viewers, unboxing India में आप सबका स्वागत है और मैं हूं इमरान। आज मेरे पास जो smartphone है वो है Oppo A33 smartphone। जी हाँ, three G B RAM and thirty two G B internal storage के साथ में ये डिवाइस है और काफ़ी बेहतरीन फीचर्स दिया है ओप्पो की तरफ से। इस डिवाइस में देखने को मिल जाता है 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ में डिस्प्ले। इसके अलावा eighteen watt fast charging, five thousand milliampere का battery, A I triple rear camera और Mint Cream कलर में three G B RAM and thirty two G B ROM. और डिवाइस की जो प्राइस है वो भी काफ़ी इंटरेस्टिंग प्राइस के साथ इस डिवाइस को इंडिया में लॉन्च किया है ओप्पो की तरफ से। और डिवाइस जो यहाँ पे देख सकते हो thirteen plus two plus two megapixel का triple rear camera, eight megapixel का फ्रंट फेसिंग कैमरा और डिवाइस में 186 ग्राम वेट है, 5000 मिली एम्पियर का बैटरी, 16.5 सेंटीमीटर का डिस्प्ले और प्राइस भी मेंशन किया गया है twelve thousand nine hundred ninety rupees, लेकिन एग्जैक्ट कीमत आगे इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। और इस डिवाइस को अगर आप परचेज करना चाहते हो तो ऑफलाइन स्टोर पे आपको बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलेगा, सिर्फ यहाँ पे फ्लिपकार्ट यानी ऑनलाइन स्टोर पे इस डिवाइस को देखने को मिलता है। और चलिए फिलहाल इसी Oppo A33 जो डिवाइस है इसको हम यहाँ पे Unboxing कर लेते हैं। और न्यू smartphone है, ब्रांड न्यू smartphone है, तो यहाँ पे शील है डेफिनेटली। और चलिए इसे ब्रेक करते हैं। इस डिवाइस में दो कलर है, एक है मूनलाइट ब्लैक और ये जो मेरे पास फिलहाल डिवाइस है ये है Mint Cream कलर में। डिवाइस में यहाँ पे हमें देखने को मिल जाता है दो कलर और दोनों में से यहाँ पे मैं कहूँगा कि Mint Cream कलर थोड़ा सा ज़्यादा अट्रैक्टिव है कंपैरिजन मूनलाइट ब्लैक। और डिवाइस यहाँ पे Unboxing हो चुका है। जैसे ही Unboxing करते हैं बॉक्स के अंदर बॉक्स है और इसी बॉक्स के अंदर है Oppo A33 smartphone, कुछ इस तरीके से प्रोटेक्शन के साथ में दिया गया है। डिवाइस को दिखाऊंगा, काफ़ी अट्रैक्टिव डिवाइस का डिस्प्ले है और डिवाइस के यहाँ पे मिलता है हमें सिम इजेक्टर। इसके अलावा इसी सेक्शन में दिया गया है कुछ डॉक्यूमेंटेशन और एक ट्रांसपेरेंट केस कवर, सिलिकॉन का केस कवर है जो बहुत ही जल्दी ख़राब हो जाता है। और यहाँ पे देखने को मिल जाता है हमें 18 वोल्ट फास्ट चार्जर, जी हाँ 9 वोल्ट एंड 2 एम्पियर का चार्जर है। यहाँ पे देखने को मिल जाता है टाइप सी केबल। और डिवाइस कुछ इस तरीके से अमेजिंग लुक्स एंड डिज़ाइन के साथ देखने को मिलता है, काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लुक्स है डेफिनेटली। प्राइस रेंज के हिसाब से बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग लुक्स डिज़ाइन है इस डिवाइस का। इस डिवाइस में जो यहाँ पे बैक बॉडी है पॉलीकार्बोनेट का बैक बॉडी है, लेकिन ग्लॉसीनेस डिज़ाइन देखने को मिल जाता है। Fingerprint scanner, triple rear camera, LED flash और ओप्पो का ब्रांडिंग बैक बॉडी में देखने को मिलता है। डिवाइस की साइड में हमें देखने को मिल जाता है पावर बटन, नीचे की तरफ स्पीकर ग्रिल है, type C port, microphone and three point five M M audio jack भी दिया गया है। डिवाइस की साइड से देखा जाए तो यहाँ पे वॉल्यूम रॉकर, सिम ट्रे नजर आता है ट्रिपल स्लॉट के साथ। ये सिम ट्रे आता है यानी dual nano SIM and micro SD card लगा सकते हो। इस डिवाइस के वेट को लेकर बात करूँ तो 186 ग्राम इस फोन का वेट है, 8.4 mm थिकनेस के साथ ये डिवाइस आता है। अगर हम बात करें इस डिवाइस के डिस्प्ले के ऊपर गाइस, तो इस डिवाइस में आईपीएस एलसीडी के साथ में 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट वाला डिस्प्ले मिलता है। काफ़ी बढ़िया स्क्रीन दिया गया है डेफिनेटली। यहाँ पे कलर वगैरह देख सकते हो, काफ़ी बढ़िया देखने को मिल रहा है डिस्प्ले में। और यहाँ पे आपको जो है स्मूथनेस मिलेगा बहुत ही बढ़िया मिलेगा, क्योंकि 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट यहाँ पे डिस्प्ले में दिया गया है। एच डी प्लस स्क्रीन दिया गया है सेवन ट्वेंटी इंटू सिक्सटीन हंड्रेड का पिक्सल्स और फ्रंट में कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास थ्री का प्रोटेक्शन टू सिक्सटी नाइन पीपीआई रखा गया है। यानी डिस्प्ले क्वालिटी काफ़ी शानदार है, बहुत ही बढ़िया एक्सपीरियंस देखने को मिलेगा, काफ़ी अच्छा यहाँ पे एक्सपीरियंस होगा वीडियोस वगैरह देखते हो या फिर यहाँ पे गेमिंग करते हो। डिवाइस की यहाँ पे परफॉर्मेंस की बात करूँ तो इस डिवाइस में दिया गया है three G B RAM and thirty two G B internal storage, Android ten colour O S seven point two देखने को मिल जाता है। बहुत ही जल्दी इसका इलेवन अपडेट भी मिल जाएगा। और डिवाइस में जो प्रोसेसर दिया गया है वो क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 460 का ऑक्टा कोर प्रोसेसर दिया गया है इलेवन नैनोमीटर फैब्रिकेशन में। ये ऑक्टा कोर प्रोसेसर है one point eight gigahertz clock speed के साथ में। यानी गेमिंग के मामले में भी यह डिवाइस काफ़ी ज़बरदस्त रहेगा, क्योंकि क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 460 एक बहुत ही अच्छा प्रोसेसर है ओवरऑल परफॉर्मेंस के लिए। और डिवाइस की प्राइस पॉइंट पे एक बहुत ही अच्छा प्रोसेसर भी इस डिवाइस में दिया गया है। और डिवाइस में यहाँ पे एड्रीनो 610 जीपीयू दिया गया है। डिवाइस की बैटरी के ऊपर बात करूँ तो यहाँ पे 5000 मिली एम्पियर का बैटरी है, यानी काफ़ी बढ़िया बैटरी बैकअप इस डिवाइस में देखने को मिलेगा। और साथ में यहाँ पे दिया गया है 18 वाट फास्ट चार्जिंग सपोर्ट, यानी तेजी तरीके से आप अपने डिवाइस को चार्ज भी कर पाओगे और बैटरी बैकअप बहुत ही लंबे वक्त तक आप इस डिवाइस को चला पाओगे, क्योंकि 5000 मिली एम्पियर का बैटरी कहीं ना कहीं आसानी से फुल डे बैकअप आपको दे देगा। और सिक्योरिटी के मामले में डिवाइस में हमें देखने को मिल जाता है फेस अनलॉक, फिंगरप्रिंट स्कैनर, और दोनों ही काफ़ी बढ़िया तरीके से काम करता है, बहुत ही फास्ट तरीके से काम करता है। यहाँ पे चलिए सेट करते हैं और देखते हैं फेस अनलॉक फिंगरप्रिंट स्कैनर किस तरीके से काम करता है। फिंगरप्रिंट स्कैनर हमने यहाँ पे सेट कर दिया है और देख सकते हो काफ़ी फास्ट एंड एक्यूरेट तरीके से यहाँ पे डिवाइस को अनलॉक करता है। इसके अलावा फेस अनलॉक का भी ऑप्शन जो है वो भी काफ़ी फास्ट है। और डिवाइस की यहाँ पे हम बात करें कैमरा फीचर्स के ऊपर तो यहाँ पे 8 मेगापिक्सल का फ्रंट फेसिंग कैमरा, यहाँ पे कुछ कैमरा सैंपल देख सकते हो, बहुत ही अच्छा एंड शानदार यहाँ पे कैमरा क्वालिटी है डेफिनेटली डिवाइस की। और मुझे फर्स्ट इंप्रेशन में कैमरा क्वालिटी काफ़ी हद तक पसंद आया है। डिवाइस की यहाँ पे रेयर कैमरा का कुछ फोटोज देख सकते हो जिसमें बहुत ही अच्छा डिटेल है। लेकिन ये जो डिवाइस है लो लाइट के लिए या फिर इंडोर कंडीशन में इतना कुछ बढ़िया परफॉर्म नहीं करता है, ठीक ठाक परफॉर्म करता है। लेकिन आउटडोर या डे लाइट कंडीशन में Oppo A33 जो स्मार्टफोन है ये एक ज़बरदस्त स्मार्टफोन है। और चलिए दोस्तों फिलहाल बात करते हैं इस डिवाइस के प्राइस के बारे में। फिलहाल ये जो स्मार्टफोन है ये सिर्फ एक ही वेरिएंट में आता है जो three G B RAM and thirty two G B internal storage के साथ में आता है, जिसका प्राइस इंडिया में रखा गया है nine thousand nine hundred and ninety rupees, यानी ऑलमोस्ट टेन थाउजेंड का डिवाइस है। तो टेन थाउजेंड के डिवाइस के हिसाब से स्पेसिफिकेशंस के देखो तो डेफिनेटली एक काफ़ी बढ़िया स्मार्टफोन है Oppo A33 और मुझे प्राइस पॉइंट पे एक बहुत ही शानदार डिवाइस लगा। तो यही दोस्तों Oppo S33 के Unboxing और इस डिवाइस के बारे में उम्मीद है आपको वीडियो जरूर पसंद आएगा। प्राइस रेंज के हिसाब से Oppo A33 device आपको कैसा लगा नीचे कमेंट करके जरूर बताइए। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो के लिए लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा। तब तक के लिए bye bye, take care and जय हिंद।